हेलो अरिवान, वेलकम टो फार्मरोक्स यूटूब चैनल, फार्मरोक्स के यूटूब एच्व के स्टनल चैनल में आपका स्वागत है आज की वडियो लेक्चर में हम डिटेल में स्टेडी करेंगे स्टेरोइड्स के बारे में तो हम सिखेंगे steroid and medicines के basic use के बारे में, साथे जानेंगे उनके dose के बारे में, सिखेंगे उनके side effect and warning and contraindications detail में आज के lecture में तो सिखेंगे steroid दवा क्या होती है और ये medicines कौन से बिमारी में हम use करते हैं अपडेटेटरी रहे फारे में एक साल तक सरल बासा में, फार्मारोक्स के बारे में एक साल तक सरल बासा में में मिल जाएगी या फिर 9016312020 नमबर वे call या WhatsApp कर सकते हैं, तो अब समझते हैं steroids के बारे में, तो steroids एक ऐसे class के medication है कि जिनको हम anti-inflammatory drugs करते हैं तो anti-inflammatory में लबकि ऐसी दवाई है कि जो हमारे body के अंदर सुजन जो है वो कम करते हैं यहाँ पर आप देखो यह वाले diagram के अंदर तो यह वाला जो आपका लेग देख रहे हैं तो वो वाला लेग हम कह सकते कि normal है पर बाजो वाले legs में आप देखो तो आपको वहाँ पर देखने को मिलेगी सुजन तो ऐसी condition को treat करने के लिए steroids जो एक anti-inflammatory medication के class में आते हैं कि अगर आप उसकी pharmacology की study करो तो steroids आपको anti-inflammatory drugs के category में मिलेंगी और यह medications के पास ऐसी ability होती है कि वो क्या करती है reduce करती है and block करती है जो chemicals release होते है inflammation के दोरान और इस तरह से यह inflammation मतलब कि जो सुजन को कम करती है मतलब कि देखो कि समझे कि आपको इस जगा पर सुजन हुई है तो वो सुजन के लिए responsible जो chemical release होते थे उनकी effect को block कर कर देती है और उनका release जो हो कम कर देती है यह steroidal medication की जिससे यह medications लेने के बाद सुजन जो है वो दिरे दिरे कम हो जाती है ऐसा नहीं है कि steroid सिर्फ सुजन को कम करने यूज किये जाते है उसके अलाव़े पी उनके बहुत सारे number of uses है कि वो हम सीखते है आज के lecture में अब तो steroids का उपयोग आप जाने तो सबसे पहले पूरूसों के अंदर हम जाने तो वो yorn hormones को बड़ाने के लिए जो होए वो यूस की जाते है yorn hormones मतलब कि जो testosterone वगरा होते है कि जो पूरूसों के अंदर जो उनके male hormones जो हम कहते है special है तो उनको increase करने के लिए उनको बड़ाने के लिए steroids जो वो खास कर use किया जाते है second हम देखे तो presence समता को बढ़ाने के लिए कि जो infertility या फिर जो sterile related जो problem होते है पुरूशों के अंदर तो उसको बढ़ाने के लिए भी steroid use किया जाते है फिर जो चया पज़ाए कि जिसको metabolism कहते है वो भी enhance करता है साथ हो साथ जो हमारी immunity है उसको भी boost करने के लिए steroids जो ही वो use कहते है जो एक रोख प्रतिकारक समता जो हमारी कहते है उसको दूरस्त करने के लिए उसको बढ़ाने के लिए पांचवा हम देखे तो mass species और हड़ियों का गनत्व बढ़ाने के लिए यहाँ पर आप यह देखो कि जैसे यह bodybuilding का जो एक proper आप देख सकते है image तो इसमें क्या होता है कि आपकी जो mass species अमलब के आपके जो muscles होते है और आपकी जो हड़ी अमलब के bonds तो उनकी density गनत्वा को बढ़ाता है कि जिससे आप जो है वैसे bodybuilder जैसा जो है वो feel करते है बट इनके कुछ side effects भी होते हैं जो हम आगे सिखेंगे फिर दर्द निवारक के तौर पे भी यह medications यूज की जाती है साथ हो साथ दूसरे भी उसके प्रयोग है जैसे की सरीर में सुजन कम करती है और सुजन कम होगे तो जो pain है दर्द है वो दिरे दिरे कम होता है तो sterile drugs के हम example देखे तो prednisol उन एक steroidal medication है प्रैडिसोन भी steroidal medication है फिर जो आप beta-methosone यूज करते हैं कि जिसके popular injection as well as उसके tablets होगे रहा solutions होगे रहा भी आप यूज करते हैं जैसे की dexona के tablets होते हैं dexamethosone जो हम कहते हैं beta-methosone का जो यह famous marketed formulation है betnesol ऐसे ही dexon अभी काफी famous है तो यह जो medications जो steridal drugs है उसके अलावा hydrocortison है methyl prednisolone है deflazacort है तो यह कुछ ऐसी popular steroidal दवाई है कि जो बहुत सारे अलग-लग medical conditions को ठीक करने के लिए use की जाती है फिर यह आप यह देखो तो prednisolone भी 5 mg के dose में available होता है तो उसका classification हम देखते है कि steridal medications का हम कौन से अलग-अलग class में divide करते हैं तो सबसे पहले pharmacologically वो short acting medications कौन है तो हो है hydrocortison है cortison फिर जो intermediate acting कही जाती है steridal drugs वो है prednisolone है and methyl prednisolone तो यह intermediate acting कही जाती है तीसरा class बनता है उनका long acting मतलब कि वो लंबे समय तक उसकी effect देती है जैसे कि beta-methosone है, glucocorticoids वगेरा है dexamethosone है paramethosone है और चौथा class बनता है topically active topically मतलब कि उनके specially creams वगेरा वेलेबल होती है जैसे कि baclumethosone के आप ointment वगेरा, cream वगेरा यूज़ करते है उनके gel वगेरा होती है कि जो specially सुजन वगेरा कम करने के लिए allergy वगेरा कम करने के लिए skin disease वगेरा हो उसमें भी यूज़ की जाती है fluocortelone है and popular में हम देखे तो dexamethosone जो हो काफी यूज़ होता है beta-methosone भी काफी यूज़ होता है as well as prednisone, prednisolone और methyl prednisolone के tablets भी बहुत सारह अलग-अलग medical conditions में यूज़ की जाती है तो और sterile or medications के हम कुछ basic यूज़ समझे तो जब allergy वगे रहा होती तो उसमें भी समझे के जो antihistamines use नहीं हो रहे antihistamines से allergy जो symptom से वो काम नहीं हो रहे तो उस वक आपके पास यह steroidal medications के option रहते है फिर किसी को breathing related problem है सास लेने में difficulty तो उस वक आप steroid में और वो भी specially जो long acting steroids वगरा जो होते है वो use किये जाते है फिर जो arthritis की जो count decision कहते हैं कि जो गठिया रोग होता है तो गठिया में भी ये steroids जो वो use किये जाते है rheumatic rheumatic problems जो होते है rheumatic arthritis वगरा है उसमें भी ये steroidal दवाईया यूस किये जाते हैं जैसे कि प्रेटनी सोलन है, मिथाइल प्रेटनी सोलन फिर जो बहुत सारे skin diseases होते हैं उसमें जो topical steroidal drug से वो यूज की जाती है allergies के जो काफी severe हो जाती है तो उसमें भी ये medication यूज की जाती है फिर अस्थमा में भी ये medication यूज होते हैं COPD में यूज होते हैं brain के अंदर समझे के सूजन हो रही है swelling हो रही है तो भी steroid यूज की जाती है साथ हो साथ जो eye pain होता है आखों के अंदर pain होता है दरद होता है किसी surgery के बाद तो भी ये steroidal medications के eye drops as well as उनके ophthalmic preparations जो हो यूज की जाती है तो ये होगे उनके कुछ basic use साथ ही जाने कुछ एक popular use है कि जो badness all है कि जो एक steroidal medication है तो lungs development के लिए use की जाती है especially fetus के अंदर के का कई बार ऐसी medical condition produce होती है कि preterm birth का problem होता है और preterm birth का जो problem होता है कि जिसको पूर्व प्रसव के स्थिती कहते है और ऐसी condition में समझे कि बच्चे के जो lungs यह अच्छे से develop नहीं हुए या फिर उसका brain अच्छे से develop नहीं हुआ या फिर उसका heart अच्छे से develop नहीं हुआ तो उस वग beta metasone as a steroid जो हो यूज किया जाता है कि जिसके जो badness all injection होते है वो use किया जाते है कि उस वक्त आप जो हो बेबी के lungs और उसके जो heart है उसके brain वागेरा को develop करने में ये injection काफी help करता है और वो specially तब दिया जाता है कि जब पूर्वो प्रसव के स्थिती produce होती है ऐसा कोई risk होता है कि जैसे कि membrane rupture होता है या फिर amniotic fluid जो हो दीरे-दीरे कम होता जाता है और ऐसी condition produce होती है कि जो full term होता है 40 week का उसके बज़ाए early जो हो delivery हो सकते है तो ऐसे condition में भी ये steroid जो हो use किया जाता है specially lungs development के लिए कि जब बच्चे का weight काफी कम हो उसके lungs develop नहीं हुए है brain अच्छे से develop नहीं हुआ या फिर heart related proper development नहीं हो तो उस वग ये steroids भी काफी healthful सा भीत होते है बाकी हम बात करें dose के तो dose specially जब ये medication आप use करते तो start किये जाते है lower dose से कि जो भी उसका dose ये के समझा कि 5 mg का कोई medications का tablet वगरा या injection है तो वो सबसे पहले once a day के तो और पे आप use कर सकते हैं और जरूरत पढ़ने पर ही उसका dose जो है वो आप use कर सकते हैं increase कर सकते हैं और दिन में दो बार देते हैं तो वो divided dose में देचे कि 5 mg जिना है तो 5 mg मॉर्निंग में दे सकते हैं और दूसरा 5 mg जो आप evening या फिर रात को दे सकते हैं पेशन को कि जिससे एक divided dose में medication उसको पहुचे और ज़्यादा से ज़्यादा 12 hours का gap रखना चाहिए दो dose के बीच है बाकि आप individually medications के हमारे lecture तो है ही steroids के उपर तो वो आप देख सकते हैं उनके detailed dose की study के लिए फिर इनके हम side effects देखें तो acne अगर ये medication आप लंबे समय तक यूज करते हैं तो wrinkles हो सकता है, acne हो सकता है आपके skin के उपर insomnia मलब कि आपको नीद नहीं आएगी और आथ को late तक आप जागोगे तेसरी vertigo मलब कि इनके overdose या फिर multiple doses के करन या फिर लंबे समय तक यूज करने से आपको चक्कर आ सकती है, आपका weight gain हो सकता है मलब कि आपके body के अंदर वजन जो है वो बढ़ सकता है skin healing जो है वो impaired हो सकती है मलब कि skin की जो healing process है वो आपके जो है वो bigger सकती है depression में आप जा सकते है आपका blood pressure increase हो सकता है hypertension मलब कि blood pressure increase होना उसके अलाव हम देखे तो increased appetite आपकी भूख जो है वो बढ़ेगी और भूख बढ़ने के कारण आप ज्यादा खाना खाएंगे और आपका weight gain हो सकता है as a side effect electrolyte मलब कि हमारी body के अंदर जो electrolytes होते हैं कि समझे कि sodium होता है imbalance हो जाएगा जो electrolytes हमारे body के अंदर होते हैं फिर neurological problems भी आपके body के अंदर develop हो सकते हैं जिससे आपको numbness जैसा फिल हो सके या फिर neurons से जोड़े विमारिया हो सकती है female अगर उनको अंबे समय तक यूज़ करते हैं तो menstrual disorder हो सकते है menstrual cycle abnormal हो सकता है फिर abnormal hair growth होगी ये एक side effect develop होती है glucose हो सकता है because ये medication आपके आखों के अंदर intraocular pressure जो है वो increase कर सकती है फिर bone या फिर muscle या फिर joint के अंदर pain हो सकता है कि अगर आप लंबे समय तक overdose में यूज़ करते हैं ये बात होती है overdose की regular जो prescribed dose होता है उससे problem नहीं होता बट overdose या फिर लंबे समय तक यूज़ करने से ये कुछ complications हो सकते हैं फिर आपको पाचन तंत्र से जुड़ी विमारिय हो सकते हैं जिसको gastrointestinal disorder हम कहते हैं जो skin की तवचा related जो हमारे problems भी आपको हो सकते हैं warnings देखे तो patient counseling करना जरूरी है और जानना जरूरी है कि patient को इन में से कोई भी medication की allergy ना हो उसको kidney related कोई problem ना हो या फिर liver related problem ना हो या फिर ये सब fail ना हो कि kidney failure का patient ना होना चाहिए लिवर फिलियर का ना होना चाहिए उसी तरह से pregnancy के दौरान भी आप उसको use करते तो प्रावकर precautions के साथ ही use कर जैसे मैंने आपको बता है कि badness all use होता है बट वो जब risk की condition होती है कि preterm birth का risk है तूसवक्त इसके benefits लेने के लिए use के जाए वरना ये medication अगर समझा कि बच्चे की growth normal है कोई भी ऐसे complications नहीं है तो use करने की ज़रूरत नहीं रहती फिर जो kidney related जो patient होते हैं उनको proper precautions के साथ आप use करें किसी को hypersensity है ये medications की liver failure है या फिर gastric ulcer का patient है तो भी ये medications देने से पहले proper जो है वो patient counseling करना चाहिए तो ये थे steroids के बारे में detail information तो ऐसे इसी सिखे दवायों के basic use के बारे में dose उनके side effect warning and counter indication एक साल तक सरल बासा में affordable price में Pharma rocks के अब उपर सीखे दवायों के बारे में diseases and medicines के बारे में whatsapp कर सकते हैं 9016312020 पे या फिर android user android app download करें iphone user app store से link आपको description box में मिल जाएगी या फिर 9016312020 नमबर पे कॉल या whatsapp कर सकते हैं गूद लग अल दे बेस्ट